हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी 26 पे। और आज बीए, बीकॉम, बीएससी तीनों ही स्ट्रीम के जो भी बच्चे होंगे जिन्होंने creative writing को लिया होगा एसईसी में, तो उनके सिलेबस को हम लोग देख लें। चूँकि आप लोगों का बहुत कमेंट भी आ रहा था कि सर इसके सिलेबस को बता दीजिए, चूँकि इससे रिलेटेड हमने वीडियो को बनाया है और उसके बारे में बताया भी है, लेकिन इसके सिलेबस को हमने डिस्कस नहीं किया था। तो आज चलिए उसको डिस्कस कर लें हम लोग, ज़्यादा समय आपका नहीं लेंगे और उसमें आप सिलेबस को समझ जाइए केवल। तो देखिए इसमें तीन यूनिट में आपका जो सिलेबस है बटा हुआ है, यूनिट वन, यूनिट टू, यूनिट थ्री। तो तीन यूनिट है तो एक दो तीन करके, तो उसी में जो जो चीज़ें हैं उनको आपको पढ़ना होता है। तो चलिए उन चीज़ों को देख लें कि आखिर आपके सिलेबस में किन किन चीज़ों का मतलब जिक्र किया गया है और आपको क्या क्या पढ़ना है जो कि इम्पोर्टेंट है, उसी हिसाब से आप लोग पढ़िए भी। तो देखिए सबसे पहला चीज़ है कि आप देखिए इंट्रोडक्शन टू creative writing, यानी कि creative writing के बारे में बताइए, इंट्रोडक्शन उसका, यानी वो उसका मीनिंग क्या होता है, उसका इम्पोर्टेंस क्या है। तो यही चीज़ पहले यूनिट के फर्स्ट टॉपिक में है, तो ये हम करा चुके हैं, ये जो टॉपिक है आपका हो चुका है। तो इसको आप देख लीजिए, प्लेलिस्ट में डाला हुआ है, यानी आपको वीडियो में मिल जाएगा, या नहीं तो आपको अगर नहीं खोजने में मिल रहा है तो आप क्या कीजिए, कमेंट कर दीजिए कि सर आगे का वीडियो भेज दीजिए, तो हम वहाँ पे आपको दे देंगे, पिन अप कर देंगे, तो वहाँ से आप देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए दूसरा है इसका टॉपिक इमेजिनेशन एंड राइटिंग पर इंटरेक्शन एक्टिविटीज़ ऑन इमेजिनेशन। इमेजिनेशन का मतलब है कल्पना, समझे, और रचनात्मक जो लेखन है उसमें हम बताए थे रचनात्मक लेखन क्या होता है, ये कल्पना पे आधारित होता है। तो ये राइटिंग जो कल्पना पे आधारित होता है तो ये कैसे किया जाता है, नहीं किया जाता है, उसी चीज़ को यहाँ पे पढ़ना है। फिर देखिए यहाँ ती, तीसरा है ट्रॉप्स मोटिफाई मोटिव मोटिव्स है और फिगर्स, ये ट्रॉप्स, मोटिव्स और फिगर्स इसमें पढ़ना है। लर्निंग ट्रॉप्स क्या होता है, मोटिव्स क्या होता है, फिगर क्या होता है, और वीडियो थ्रू वीडियो के हिसाब से आपको पढ़ना है। डिस्कशन और फाइंडिंग कैसे होती है, तो उन चीज़ों को यहाँ पे पढ़ना है। तो इसमें बेसिक मतलब जो ट्रॉप्स वगैरह हैं उन चीज़ों को यहाँ पढ़ लेना है। उसके बाद देखिए क्राफ्ट ऑफ राइटिंग, यानी कि लेखन की कला क्या है, यानी कि जो creative writing है उसकी कला क्या है, उसको कैसे लिखा जाता है, इस चीज़ को। फिगर ऑफ स्पेस स्पीच, यानी जो लिखते हैं उसमें स्पीच कैसे कैसे डाला जाता है, वर्ड प्ले कैसे, यानी कौन कौन से शब्दों का चयन वहाँ पे किया जाता है, तो उसको समझना होगा। फिर कैरेक्टर क्रिएटिंग कैसे होता है, यानी कि किसी भी जो उसमें कैरेक्टर का यूज किया जाता है तो उसका क्रिएट कैसे, मतलब उसको कैसे चुना जाता है, उन चीज़ों को समझना है। यानी कि जब आप एक क्रिएटिव राइटर हैं और कोई चीज़ को लिखेंगे या कहानी को लिखिएगा तो उसमें आप किन किन वर्ड का यूज कीजिएगा, वो चीज़ मेन है, शब्दों का यूज। फिर वहाँ पे कैरेक्टर प्ले, यानी कि जो आप अभिनय के रूप में किसी कैरेक्टर को चुन रहे हैं तो उस वो कैरेक्टर कैसा होगा, इस चीज़ का कैसे आप चयन कीजिएगा, वो चीज़ यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है।
यानी कि वो लेखन का कला कैसे कैसे होता है उस चीज़ को आपको पढ़ना था यहाँ। उसके बाद देखिए कैरेक्टर क्रिएशन, यानी कि कैरेक्टर क्रिएशन में आपको देखना है डायलॉग क्या होता है। उसके बाद लर्निंग कैरेक्टर थ्रू डिस्कशन, यानी ऑन फेमस राइटिंग राइटिंग्स, यानी कि इसमें मेन चीज़ें जो है ना, इसमें इसमें आपको कैरेक्टर का जो क्रिएशन किया जाता है, यानी कि उसको कैसे कैसे उसमें जोड़ा जाता है या नया चीज़ को कैसे इनबिल्ट किया जाता है, तो उन चीज़ों को पढ़ना है। तो ये मेन हो गया आपका फर्स्ट यूनिट का टॉपिक। तो इन्हीं चीज़ों को फर्स्ट यूनिट में आपको पढ़ने हैं। अब देखिए सेकेंड यूनिट में आपका क्या है, तो सेकेंड यूनिट में तीन चार चीज़ें पढ़नी है, जैसे क्लोज रीडिंग क्या होता है उसको पढ़ना है, एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन, यानी कि जो एनालिसिस आपको करना है, जो आपने लिखा वो सही है कि गलत है, वो चीज़ को आपको देखना है। फिर reading different word works in letter literature, यानी कि आपको देखना है, देखिए इसमें बोला है क्लियर हम आपको बोल दें, reading different works in letter, यानी कि जो आप पढ़ते हैं उससे संबंधित कुछ अलग-अलग भिन्न-भिन्न तरह के वर्ड वर्क हैं जो लिटरेचर से संबंधित जो किए गए हैं, यानी कि लिटरेचर पर किन किन लोगों ने वर्क किया है, तो उसको देखना है। फिर देखिए इसी में आपको जो पढ़ना है, इसी में पढ़ना है कि जब मान लीजिए कि आप एक क्रिएटिव राइटर हैं, आपने एक चीज़ को लिखा, मतलब कि आपने कोई कहानी को लिखा, उसको पूरा लिखते हैं ना, तो जो भी किताब लिखी जाती है ना उसके बाद उसमें एडिटिंग किया जाता है, यानी कोई उसमें मिस्टेक तो नहीं है, तो उस चीज़ को यहाँ पे पढ़ना है कि कैसे कैसे हुआ और कोई मिस्टेक तो नहीं है, अंतिम में वही पढ़ना है कि यानी एडिटिंग उसको, जब आप एक कहानी लिखिएगा, डायलॉग लिखिएगा या नाटक लिखिएगा, तो उसका एडिटिंग जो अंतिम में होता है उस चीज़ को यहाँ समझना है। तो यूनिट टू इतना ही है। यूनिट थर्ड में आप देख लीजिए, यूनिट थर्ड में थोड़ा टॉपिक ज़्यादा है, जैसे स्टेप्स ऑफ creative writing, यानी कि creative writing के कौन-कौन स्टेप हैं, चरण हैं, यानी कैसे कैसे लिखा जाता है, पहला स्टेज क्या है, सेकंड स्टेज क्या है, थर्ड स्टेज क्या है, उस चीज़ को देखना होगा। यानी प्री राइटिंग स्टेज क्या है, फिर उसके बाद पोस्ट राइटिंग स्टेज क्या है, उसके बाद फाइनल ड्राफ्टिंग, यानी जो फाइनल अंतिम में जो समाप्त होता है कोई भी राइटिंग को लिख कर, तो उसको देखना है। फिर देखिए टाइप्स ऑफ creative writing क्या है, तो ये भी हम पढ़ा चुके हैं, ये भी आप देख लीजिए, टाइप्स ऑफ creative writing हम पढ़ा चुके हैं, जैसे पोएट्री है, फिर फि-, फिक्शंस है, नॉन फिक्शंस है, यानी कि इसमें आपको यही पढ़ना ना, ड्रामा है, कविता है, कहानी है, नाटक है, ये सब पढ़ना है। तो इसको हम बता दिए, यही है टाइप क्या है किसका, तो creative writing यानी रचनात्मक लेखन का ये सब प्रकार है, तो वही चीज़ पढ़ना है, तो उसको हम पढ़ाए हुए हैं, तो आप देख लीजिए हमारे वीडियो में जाके। उसके बाद देखिए creative writing and media film review, यानी creative writing जो आप करते हैं तो उससे उसका जो है मीडिया फिल्म रिव्यू क्या होता है, फिर बुक रिव्यू क्या होता है, उसी में आपको समझना है अदर राइटिंग इन मीडिया, तो उस चीज़ को यहाँ पे समझेंगे। और उसके बाद सबमिशन क्या होता है, पब्लिकेशन क्या होता है, यानी सीधा मतलब है ना कि जब कोई आप मान लीजिए कि एक किताब आपने लिखा creative writing के माध्यम से, तो इस किताब जब ये किताब लिख के जो पूरा बन के तैयार होगा तो इसका जो पब्लिकेशन होता है ना, यानी कोई ना कोई कंपनी होती है जिसके माध्यम से ये पब्लिश होता है। जैसे कि आप पढ़ते होंगे, अभी मान लीजिए कि आप में से बहुत से बच्चे ये हैं ना अलका गेस पेपर पढ़ने वाले हैं, या फिर आप देखिएगा कोई भी मतलब जो गेस पेपर है, रेखा, अलका, ये सब क्या क्या चलता है हमको तो पता भी नहीं है, लेकिन हम ये दो नाम जानते हैं तो हम बता दिए कि ये सब आप जो मतलब कंपनी की जो गेस पेपर पढ़ते हैं, यानी पब्लिकेशन की गेस पेपर पढ़ते हैं ना, तो ये लिखा कोई और होगा ये किताब, लेकिन ये छपा किससे है, तो अलका है या फिर या फिर जो भी आप गेस पेपर पढ़ते हैं तो उसके माध्यम से, यानी उस कंपनी से। तो उसी तरह कोई भी किताब जो होता है ना वो किसी ना किसी कंपनी से छपता है। आप देखिएगा उस किताब के आगे या पीछे वहाँ लिखा होगा कि कोई ना कोई कंपनी का नाम ज़रूर लिखा होगा। तो वही चीज़ ये बता रहा है कि पब्लिशिंग जो होता है किताब वो कौन-कौन तरह से होता है, तो उसको यहाँ समझना है। फिर यहाँ पे देखिए लर्निंग टू राइटिंग, यानी पढ़ने के साथ जो लेखन होता है ना वो कैसे होता है। जैसे पोइट्री राइटिंग है और पोइट्री रीडिंग है, उसको फिर अंडरस्टैंड करना कैसे होता है, यानी कि आप जैसे कि मान लीजिए कोई कविता को लिखिए, पढ़ते हैं तो उसको समझते हैं, फिर उसको आप उस कविता का आपको बोलेगा संक्षेपण, यानी उसको संक्षिप्त रूप में लिखिए, तो वो आप समझ के कैसे लिखिएगा, तो यही सब चीज़ को यहाँ पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद देखिए लर्निंग टू राइट फिक्सन, उसी में आपको रीडिंग एंड अंडरस्टैंडिंग फिक्सन क्या होता है उसको अंडरस्टैंड करना है, उसका रीडिंग करना है, तो ये चीज़ वहाँ पे पढ़ना है आपको अगली में। फिर देखिए learning to write non fiction, यानी नॉन फिक्सन क्या होता है उसको अंडरस्टैंड यानी कि समझना, अंडरस्टैंड का मतलब होता है उसको समझना कि हम लोग कैसे लिखेंगे, फिक्सन क्या होता है, नॉन फिक्सन क्या होता है, इन चीज़ों को हम लोग कैसे समझेंगे, वही चीज़ वहाँ पढ़ना है। फिर देखिए लर्निंग टू राइटिंग ड्रामा, यानी कोई नाटक के ऊपर जो कविताएँ या कहानियाँ लिखी जाती है तो उसको समझना, उसको कैसे लिखा जाता है, उसके लिखने के क्या तरीके हैं, तो यानी फिक्सन हो, ड्रामा हो, नॉन फिक्सन हो, ये सबको कैसे लिखा जाता है, उन चीज़ों को यहाँ पढ़ना है। तो यानी कि जो आपका पूरा सिलेबस है ना बच्चों, तो उसमें यही चीज़ आपका घूमेगा। सीधा आपको हम एक शब्द में बताएं ना कि रचनात्मक लेखन क्या होता है, creative writing क्या होता है, उस चीज़ को देखना है, creative writing कैसे किया जाता है उस चीज़ को पढ़ना है, type of creative write creative writing क्या है, यानी कि उसके प्रकार कौन-कौन होते हैं। जैसे कि आपको हम बताए थे कविता है, गद्य मतलब कविता के बाद हमने नोवेल को पढ़ाया था, नाटक को पढ़ाया था, लघु कथा पढ़ाया था, कहानी है, ये सब क्या होता है creative writing के पार्ट हैं यानी टाइप है। तो ये सब पढ़ना है आपको। फिर आपको ये पढ़ना है कि ड्रामा को कैसे लिखा जाता है, उसमें कौन-कौन कैरेक्टर होते हैं, इस चीज़ को पढ़ना होता है। फिर डायलॉग क्या होता है, उस चीज़ को पढ़ना होता है, डायलॉग कैसे लिखा जाता है उस चीज़ को। फिर जब आप creative writing करेंगे तो उसमें कौन-कौन से वर्ड का यूज किया जाता है, यानी शब्द कैसे चुनने होते हैं, तो हम आपको बताए थे creative writing में शब्दों का चयन जो होता है ना बड़ी बारीकी से होता है, उसमें भारी भरकम शब्दों का प्रयोग होता है, उसमें एक ही शब्द ऐसा चुना जाता है, मतलब ऐसा ऐसा शब्द चुना जाता है ना जो कि होता तो एक है लेकिन उसके अर्थ और मतलब अलग-अलग होते हैं। तो यही चीज़ इसमें समझना है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। ये आसानी से आपका दस मतलब अभी से जितना भी दिन एग्ज़ाम है ना उससे पहले हम करा देंगे, क्योंकि हम भी इसमें लगे हुए हैं। हमारा भी कोशिश है कि आप जितने भी बच्चे हमसे जुड़े हैं उनका एग्ज़ाम बहुत अच्छा हो और आपको किसी भी तरह का दुविधा ना हो कोई भी चीज़ में। तो इसका हम पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे भेज देंगे, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए अगर नए हैं तो, और उसके बाद वहाँ से आप इसको देख लीजिएगा, आपके जो सिलेबस है उसको और इससे संबंधित जो वीडियो बना है उसका भी वहाँ पे पीडीएफ हम भेज देंगे। तो उन दोनों को देख लीजिएगा, पढ़िएगा, और आगे की क्लास आपका रेगुलर इस पे हो ही रही है तो होती रहेगी। ठीक है, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।